का रुख करते हैं वन कर्मचारियों की सामूहिक हड़ताल। प्रदेश भर में वन विभाग के कार्यालयों के बाहर धरने पर वनकर्मी बैठे हुए हैं। उनकी दरअसल पंद्रह सूत्रीय मांग है, जिसको लेकर ग्रीन आर्मी की पेनडाउन हड़ताल है। झालाना लेपर्ड रिजर्व के गेट पर भी भारी संख्या में धरने पर वनकर्मी बैठे हैं, जिनकी तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। अरण्य भवन में भी संयुक्त संघर्ष समिति के बैनर तले धरने पर बैठे हैं वन्यकर्मी। मांगे नहीं मानने पर कार्य बहिष्कार की चेतावनी दी गई है। वन कर्मचारियों की हड़ताल से वन और वन्य जीव संरक्षण बुरी तरह से प्रभावित है। मेरे सहयोगी और ब्यूरो चीफ निर्मल तिवारी जुड़ गए हैं। निर्मल, कुछ दिन पहले भी हमने देखा था कि धरने पर बैठे हुए थे और अब फिर धरने पर बैठे हुए हैं। अगर ग्रीन आर्मी ग्रीन आर्मी अगर धरना करेगी तो फिर काम कैसे चलेगा, मांगे क्या है और आपको समाधान क्या नजर आता है?
बिल्कुल विजेंद्र, देखिए ये वो ग्रीन आर्मी है, जैसे मैंने पहले भी कहा कि अपने दिल पर पत्थर रखकर यहाँ बैठे हुए हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने जाने दिए अपनी वन और वन्यजीव संरक्षण को बचाने के लिए। ये वही Rajasthan है जहां अमृता देवी पैदा हुई, जिन्होंने सिर्फ अपने, वो कहते हैं ना कि सिर कटा लिया लेकिन पेड़ नहीं कटने दिए। ये वो लोग हैं जिन्होंने उस बाघ को, उस पैंथर को या किसी वन्यजीव को नहीं मरने दिया, खुद के सीने पर गोली खाई, रेस्क्यू करते हुए अपनी जानें गंवाई। तो निश्चित तौर पर अगर इनको जरूरत है, अगर अपनी मांगे रख रहे हैं कि पुलिस के बराबर इनको समान वेतन दिया जाए, ये भी उसी तरह से काम करते हैं। जब ओलावृष्टि होती है तो भी वनकर्मी जंगल में खड़ा रहता है, जब किसी तरह की अतिवृष्टि होती है तो जंगल में खड़ा रहता है। दावानल, जब जंगल में आग लग जाती है ये लोग बुझाने जाते हैं। रेस्क्यू करना हो, ट्रैंकुलाइज करना हो, आज हर व्यवस्था ठप है। क्यों वन आर्मी का, वन, वन ग्रीन आर्मी का सदस्य यहाँ पर धरने पर बैठा है, उसको किस बात की जरूरत पड़ी? उसको जरूरत इस बात की है, उनको भी अपने बच्चे पालने हैं, क्योंकि उनका पहला धर्म ये जरूर है कि आप वन और वन्य जीवों की संरक्षण करोगे, उनकी सुरक्षा करोगे, क्योंकि इस बात की उन्होंने शपथ ली है। लेकिन ये सांसारिक लोग हैं, गृहस्थ लोग हैं, ये भी शादीशुदा लोग हैं, इनके भी बच्चे हैं, इनकी भी जरूरत है, उनको भी पढ़ाई लिखाई करनी पड़ती है, उनको भी शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क जैसी आम जरूरतें उनको भी पड़ती है। इन्हीं से बात करने की कोशिश करेंगे। देखिए, इस पहले एक बात और बता दूं विजेंद्र, इन लोगों ने फैसला किया है कि कल से जितने भी प्रदेश के चार टाइगर रिजर्व, उसके अलावा जितनी भी सेंचुरीज हैं, जितने भी बायोलॉजिकल पार्क हैं और जो प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट हैं, उनमें सब में कल से ताला लगा दिया जाएगा, टूरिस्ट को घुसने नहीं दिया जाएगा। वन और वन्य जीवों का संरक्षण तो अभी से भगवान भरोसे है, लेकिन कल हालात क्या होंगे इसको सोच कर ही डर लगता है। कल को कोई अगर बड़ा रेस्क्यू करना पड़ा तो कौन जाएगा? कल को ट्रैकिंग की व्यवस्था आपकी ठप हो जाएगी, किसी कोई हादसा होता है किसी वन्य जीव के साथ, उसका जिम्मेदार कौन होगा? जिम्मेदार होगा वो जो इनकी आवाज को अनसुनी कर रहा है, वो जो इनकी आवाज एक नक्कार खाने में तूती की तरह बनकर रह गई। क्यों? ये वो आदमी है जिसने बहुत ज्यादा ताकत लगाई है, ये वो है जिन्होंने वन और वन्यजीवों की सुरक्षा, हम अगर सांसें ले रहे हैं, हमारी एक एक सांस की कीमत कोरोना ने हमको सिखा दी थी, तो ये वो लोग हैं जिन्होंने हमारी सांसों को प्रोटेक्ट किया। कौन? अब मैं सबसे बात कर, करने की कोशिश करूं जो अब तक नहीं बोले। बताइए ना आपने क्या है, किस तरह से सरकार आपकी मांगे नहीं मान रही और क्या मांगे हैं आपकी?
सरकार हमारी पंद्रह सूत्रीय मांगे हैं, जो छोटी छोटी मांगे हैं, जिनको कि अभी तक नकार एक सिरे से नकारा हुआ है, जिसमें कि वर्दी भत्ता हुआ, मेस अलाउंस हुआ और पे ग्रेड हुआ। लेकिन अभी तक सरकार हमने लगातार पिछले छः महीनों से धरने दिए जा रहे हैं, लेकिन अभी तक अनसुनी करी जा रही है।
अभी तक सरकार इनकी बात अनसुनी कर रही है। कल को कोई वन्यजीव बाहर आ गया, कल को किसी तरह का रेस्क्यू करना पड़ा, कौन जाएगा, क्या स्थिति रहेगी? कल से क्या करने जा रहे हैं आप लोग?
हम सबसे गेट बंद कर देंगे सभी अभ्यारण्य के, जू के, सभी के जो सेंचुरी है उनमें, और हम सब एकजुट होके और कल से लगातार धरने पर बैठे रहेंगे।
कल से धरने पर बैठे रहेंगे। देखो विजेंद्र कि
बिल्कुल निर्मल जी सही कह रहे हैं, लेकिन एक और सवाल मेरा आपसे है, क्योंकि ये टूरिज्म टूरिज्म के लिए पीक पीक महीना भी माना जाता है, सबसे ज्यादा सैलानी आ रहे होते हैं और उनमें विदेशी सैलानी भी होते हैं। अब अगर उनको बंद दरवाजे मिलेंगे, अगर उनको अव्यवस्थाएं मिलेंगी, तो ये संदेश सिर्फ Rajasthan के प्रीमाइसिस में नहीं रुकेगा। जैसे बाघ को आप रोक नहीं सकते, वो कहीं भी स्वच्छंद घूमता है, ये खबर भी देश में घूमेगी, विदेश में घूमेगी।
बिल्कुल विजेंद्र, मेरे पास कल से जब से हमने इस खबर को प्रसारित किया उसके बाद 500 से ज्यादा ऐसे फोन कॉल्स आए जिसमें पूछा है कि क्या टाइगर रिजर्व बंद होने जा रहे हैं, क्या झालाना में लेपर्ड सफारी नहीं होगी। देखिए बात जाया जाए, उसका हक है टूरिस्ट का यहाँ आना, क्योंकि वो पे करके यहाँ आता है, लेकिन इनका भी तो हक है।
जी।
जब ये फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, तो खुद को प्रोटेक्ट करने का हक इनको लोकतांत्रिक व्यवस्था के अंदर दिया हुआ है। मैं वही पूछना चाह रहा हूं, कल किस तरह से आप लोग बंद करेंगे, उसका क्या प्रभाव रहना है और क्या मांगे हैं जिसको क्यों नहीं मान रही है सरकार?
सरकार हमें चौबीस सौ ग्रेड पे चाहिए, हमें और कुछ नहीं चाहिए, ग्रेड पे चाहिए हमें।
इनको 2400 ग्रेड पे चाहिए। आप कुछ बताएंगे?
कल से जितने भी अभ्यारण्य है उसमें सब कुछ ताला बंद कर दिया जाएगा। हमारे को तो सिर्फ पुलिस के समान चाहिए, पुलिस के समान वेतन भत्ते चाहिए और कुछ ज़्यादा मांग नहीं रहे हम। हम चौबीस घंटे ड्यूटी करते हैं, पुलिस की तो आठ घंटे ड्यूटी है। हम तो दिन रात कभी भी फोन आ जाता है, उन ड्यूटी पर रहते चौबीस घंटे।
विजेंद्र, पुलिस के रंग की वर्दी तो दे रखी है, लेकिन पुलिस के बराबर वेतनमान नहीं दे रखा।
जी।
देखिए विडंबना देखिए
अच्छा निर्मल, एक और सवाल मेरा आपसे है, क्योंकि 10 तारीख को बजट आना है, हालांकि फर्स्ट इंडिया उनकी मांगों के साथ खड़ा हुआ है, लेकिन फिर भी क्या ये बजट से पहले वो प्रेशर भी है कि भाई बजट आ रहा है, उसमें ध्यान रखिए वरना जो होना है वो हो रहा है।
निश्चित तौर पर विजेंद्र, देखिए इनका भी ये ये सब समझदार लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, इन्होंने बड़ा अनुभव है, इनको सही समय चुना है उन्होंने, बिल्कुल एक सही प्लेटफॉर्म चुना है, सही समय चुना है कि बजट आ रहा है। जादूगर जो है प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं, सूबे के मुखिया हैं, जिनको जादूगर भी कहा जाता है, उनके पिटारे में हंड्रेड परसेंट कुछ ना कुछ इनके लिए भी होगा। लेकिन आंदोलन अगर चल रहा है तो कहीं ना कहीं इनके कंधे पर हाथ रख के बताने की जरूरत भी है कि हम तुम्हारे साथ हैं और आज नहीं तो कल तुम्हारी जायज मांगों को पूरा किया जाएगा।
जी।
अगर आंदोलन कर रहे हैं तो निश्चित तौर कल जब से ये आप ये देखिए, अगर टाइगर रिजर्व के या सेंचुरीज के अगर गेट बंद कर देंगे और कल को कोई हादसा होता है तो उसकी जिम्मेदारी कोई नहीं ले पाएगा। शकुंतला, एक बार मैं फिर तुम्हारे पास आना चाहूंगा। विजेंद्र का सवाल यह था कि आप लोग कर रहे हैं लेकिन टूरिस्ट आएगा उसको भी असुविधा होगी, क्या कारण है कि आपकी मांगे नहीं मानी जा रही हैं और आप किस स्तर पर, मतलब आपने अपने आप को कैसे समझाया होगा कि जिनके बीच में आप रहते हैं आप उनको आप प्रोटेक्ट नहीं कर पाएंगे?
नहीं समझा पा रही मैं। कम से कम उन वो तस्वीर, कैमरा उधर करो, उन जानवरों पे तो तरस खा लो सरकार। घर घर योजना चलाई थी ना, ये मैंने अपने बच्चों को गोदी में ले लेके घर घर पौधे दे के आई है। मैं फिर कह रही हूँ गहलोत सरकार जाग जाओ, नहीं तो बहुत बुरा होगा सब साथ में हमारे।
विजेंद्र, अगर इनकी आंखों में आंसू दिख रहे हैं तो देखिए ये मजबूरी के आंसू हैं, ये वो तड़प है उसके आंसू हैं, ये उस बेचैनी के आंसू हैं जो ये बता रही है कि जिन्होंने अपने बच्चों की तरह जानवरों को पाला है, वन्य जीवों को पाला है, पेड़ पौधों को पाला है, प्रकृति को पाला है, तो कोई उनको तो पालेगा, उनका संरक्षण कौन करेगा?
जी बिल्कुल निर्मल जी, शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।
तो निश्चित।